हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। WWE और रेसलिंग से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे YouTube channel S S live TV India को सब्सक्राइब करें और पास आए बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो को लास्ट तक देखें बिना स्किप किए। WWESmackDown पांच बड़ी बातें जो इस हफ्ते स्मैकडाउन के जरिए इशारों इशारों में बताई गई। WWESmackDown में इस हफ्ते की शुरुआत एक धमाकेदार चैंपियनशिप मैच से हुई, जिसमें चैंपियन ने अपने टाइटल को सफलतापूर्वक डिफेंड किया। इस बीच एक बैक स्टेज सेगमेंट में Roman Reigns और जिमी ऊसो के संबंधों में खटास पड़ती देखी गई। शो में रॉकेट रॉड्रिगेज और शॉटजी की team Cameron Grimes, LA Knight और एजे स्टाइल ने अपने अपने मैचों में जीत दर्ज की। वहीं मेन इवेंट में हुए द के ओ शो में ज़बरदस्त बवाल देखने को मिला। इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए आइए डालते हैं नज़र उन पांच बड़ी बातों पर जो WWE ने इस हफ्ते स्मैकडाउन के जरिए इशारों इशारों में बताई हैं। क्या WWESmackDown में मिले एल ए नाइट को बड़ा पुश दिए जाने के संकेत हैं? जी हाँ दोस्तों, एल ए नाइट को मेन रोस्टर पर आने के बाद से ही एक बड़े सुपरस्टार के रूप में दिखाया जा रहा था, लेकिन अभी तक उन्हें वो पुश नहीं मिला था जो उन्हें कंपनी के टॉप सुपरस्टारों में से एक बना सकता है। कुछ समय पूर्व कहा गया था कि उन सुपरस्टारों में से एक हैं जिन्हें रेसलमेनिया उनतालीस के बाद बड़ा पुश दिया जा सकता है। स्मैकडाउन में इस हफ्ते रिक बुक्स को हराने के बाद नाइट का स्ट्रीट प्रॉफिट्स को चेतावनी देना ये संकेत दे रहा था कि आखिरकार WWE उन्हें तो वो स्टोरी लाइन देने जा रही है जिसकी उन्हें काफ़ी समय से तलाश थी। क्या स्मैकडाउन में उनके शानदार प्रदर्शन को देखते हुए ये कहना गलत होगा कि उन्हें रेसलमेनिया उनतालीस के बाद बड़ा पुश दिए जाने की रिपोर्ट सच साबित होने वाली है? ओस्का जल्द बन सकती हैं चैंपियन। ओस्का ने इस साल की शुरुआत में एक नए लुक में वापसी की थी, जिसके बाद उन्हें बहुत मजबूत दिखाया गया है। उन्हें रेसलमेनिया उनतालीस में बियांका ब्लेयर को रॉ वीमेंस चैंपियनशिप के लिए चैलेंज किया था, लेकिन जीत दर्ज करने में नाकाम रही। उनकी ब्लेयर के साथ दुश्मनी अभी भी जारी है। स्मैकडाउन में इस हफ्ते ब्लेयर ने कहा कि ओस्का का ये नया लुक बहुत खतरनाक है। ऐसा कहते हुए उन्होंने अपनी चैलेंजर को मजबूत दिखाया और साथ ही जापानी रेसलर चैंपियन के साथ ब्रॉल में भी बेहतर साबित हुई। वहीं ब्लेयर के खिलाफ लगातार दूसरी हार ओस्का के कैरेक्टर को कमजोर कर सकती है, इसलिए संभव है कि नाइट ऑफ चैंपियंस 2023 ओस्का के लिए एक यादगार इवेंट बन सकता है। प्रीटी डेडली को मिल सकता है बड़ा पुश। जी हाँ दोस्तों, WWE ड्राफ्ट 2023 में ऐसे कई सुपरस्टार रहे हैं जिन्हें एनएक्सटी से मेन रोस्टर पर लाया गया है। इन्हीं में एक नाम प्रीटी डेडली टीम का भी शामिल रहा, जिन्हें स्मैकडाउन में काफ़ी मजबूत दिखाने की कोशिश की जा रही है। जैसा कि हमने आपको बताया कि शो की शुरुआत ऑस्टिन थ्योरी और सैम्स के बीच WWE USA championship match से हुई, जिसमें ब्रॉलिंग ब्रूट्स भी सैम्स के साथ रिंग साइड पर मौजूद रहे। इस बीच प्रीटी डेडली ने इंटरफेयर करते हुए थ्योरी को टाइटल रिटर्न करने में मदद की। प्रीटी डेडली का एक चैंपियनशिप मैच में आकर एक दिग्गज चैंपियन से दुश्मनी मोल लेना दर्शा रहा है कि उन्हें वो स्टोरी लाइन मिल चुकी है जो उनके मेन रोस्टर पर सफर को शुरू दिला सकती है।
क्या Karrion Kross world heavyweight championship match में दखल देंगे? जी हाँ दोस्तों, कैरियन क्रॉस इस हफ्ते डब्ल्यू में एक डार्क कैरेक्टर निभा रहे हैं और हाल ही में उन्होंने एक कार्ड दिखाकर एजे स्टाइल के साथ दुश्मनी के संकेत दिए हैं। इस हफ्ते स्मैकडाउन में इस स्टोरी लाइन को शुरुआती रूप दिया गया, जहां दोनों रेसलर्स का मैच हुआ, लेकिन अंत में स्टाइल्स ने बड़ी जीत दर्ज की। क्रॉस को इस समय एक ऐसे एंगल की जरूरत है जो उन्हें बहुत बड़े हील सुपरस्टार के रूप में प्रदर्शित करे। चूंकि स्टाइल्स नाइट ऑफ चैंपियंस में सेथ रॉलिंस के साथ वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप मैच में भिड़ने वाले हैं, इसलिए स्टाइल्स के साथ दुश्मनी को ध्यान में रखते हुए क्रॉस इस मैच में दखल दे सकते हैं। वो स्टाइल्स की हार का कारण बनकर उनके साथ स्टोरी लाइन को जारी रख सकते हैं, जिससे उन्हें भी फेम पाने का मौका मिल सकेगा। नाइट ऑफ चैंपियंस के टैग टीम चैंपियनशिप मैच में दखल दे सकते हैं द ऊसोज। रेसलमेनिया उनतालीस के बाद द ऊसोज के लिए मुश्किलें बढ़ती चली जा रही हैं और अब वो ऐसी स्थिति में खड़े हैं जहां रोमन रेंज किसी भी पल उन्हें द ब्लडलाइन से बाहर का रास्ता दिखा सकते हैं। इस हफ्ते एक बैकस्टेज सेगमेंट में उनकी जिमी ऊसो से लड़ाई होते होते बची। वहीं स्मैकडाउन के मेन इवेंट में द के ओ शो हुआ, जिसमें सैमी ज़ेन और केविन ओवेंस ने द ऊसोज को सच्चाई से अवगत करने की कोशिश की और कहा कि उनके बिना द ब्लडलाइन कुछ नहीं है। मगर इस बीच रोमन रेंज और सोलो सिकोआ भी बाहर आए, जिसके बाद रिंग में ब्रॉल हुआ। जब सोलो सिकोआ ने मौजूदा अनडिस्प्यूटेड चैंपियन को धराशायी किया, तब द ऊसोज ने बेल्ट अपने हाथ में ली, लेकिन रोमन का उनसे टाइटल लेना नाइट ऑफ चैंपियंस में कुछ बड़ा होने के संकेत दे रहा है। जे और जिमी ऊसो के अंदर जरूर गुस्सा लावा बनकर उबल रहा होगा, इसलिए वो ट्राइबल चीफ को सबक सिखाने के लिए नाइट ऑफ चैंपियंस में उन्हें टैग टीम चैंपियनशिप जीत से वंचित रख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, डब्ल्यू डब्ल्यू ई और रेसलिंग से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे YouTube channel S S live TV india को सब्सक्राइब करें और पास आए बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।